देखिए, इस वीडियो में हम Data Types पढ़ेंगे इन Elasticsearch. हमने पिछली वीडियोस में देखा था एक एग्जांपल जहां पर काफी different type of data types आ रहे थे। जैसे कि यहां पर देखिएगा टेक्स्ट फील्ड आ रही है, फ्लोट आ रहा है, एक और फ्लोट आ रहा है। यहां पर क्या आ रहा है, डायरेक्टर की शक्ल ऑब्जेक्ट टाइप की है। यहां पर डिस्क्रिप्शन क्या है, डिस्क्रिप्शन यहां पर टेक्स्ट है। एक्टर्स एक अरे है, अरे भी किसकी है, ऑब्जेक्ट्स टाइप की, ठीक है। एक ऑब्जेक्ट में नेम फील्ड क्या है, टेक्स्ट है, एंड एज क्या है, इंटीजर है। तो इस वीडियो में हम different different types of data types देखेंगे जो कि हम यूज कर सकते हैं to define mapping in Elasticsearch. तो स्टार्ट करते हैं पहले Data Types से। पहला Data Type है टेक्स्ट, ठीक है। A data type for full text search and analysis of text data. ये सिंपल सा इसका सिंटैक्स लिखा हुआ है आपके सामने, टाइप देना है आपको टेक्स्ट, ठीक है। तो अगर आपको किसी फील्ड पर फुल टेक्स्ट सर्च चलानी है तो आपको उस फील्ड को बनाना पड़ेगा टेक्स्ट, ठीक है। यानी कि आप Mapping में उसको लिखेंगे टाइप इक्वल टेक्स्ट, ठीक है। इस टेक्स्ट से होता क्या है, वो फील्ड का डेटा जो है वो एनालाइज किया जाता है एंड सेव हो जाता है in inverted index. Then second data type देखते हैं हम कीवर्ड। यहाँ पे लिखा हुआ है a data type for exact matching and filtering of keyword like data such as ID, tags या फिर कैटेगरीज, ठीक है। अगर आपको फुल टेक्स्ट सर्च नहीं करनी है और एज it is आप सर्च करने वाले हैं, जैसे कि कोई ईमेल है, ईमेल हम कभी भी ऐसे सर्च नहीं करते कि उसका पार्ट सर्च किया और पूरा आ गया, नहीं। जब भी हम ईमेल से सर्च करेंगे तो पूरा ईमेल हम सर्च करेंगे, ठीक है। या फिर अगर मान लीजिए कोई पैन कार्ड से सर्च कर रहा है, आधार कार्ड से सर्च कर रहा है, तो ऑब्वियसली यहाँ पर एग्जैक्ट पूरा का पूरा नंबर दिया जाएगा, ठीक है। तो कभी भी इस पर फुल टेक्स्ट सर्च हम नहीं लगाएंगे, है ना, ऑलमोस्ट ऑल द टाइम, ठीक है। तो इस केस में हम उस फील्ड को टेक्स्ट ना बना के कीवर्ड बनाएंगे, ठीक है। कीवर्ड जब बना देते हैं किसी फील्ड को तो वो इन्वर्टेड इंडेक्स में सेव नहीं होता है, वो डॉक वैल्यूज में होता है। फिर हम उसको यूज कर सकते हैं फॉर सॉर्टिंग, एग्रीगेशन में, ठीक है। थर्ड Data Type है डेट। अब डेट क्या है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। टाइप डेट लिख दीजिए, डेट हो जाएगा वो। अब डेट भी क्या होता है, डॉक वैल्यूज में स्टोर होता है ताकि उस पर हम सॉर्ट वगैरह चला सकें, है ना, रेंज क्वेरी चला सकें, समझ रहे बात को। A data type for representing dates stored as long values representing millisecond since epoch, ठीक है, मिलीसेकंड्स में स्टोर होता है। आप दे देंगे string में, लेकिन Elasticsearch समझदार है, वो कन्वर्ट करके अपने पास जो सेव करेगा डॉक वैल्यूज में वो मिलीसेकंड में करेगा, ठीक है ना। चौथा है इंटीजर, टाइप इंटीजर। अगर कोई नंबर माइनस दो बिलियन से प्लस दो बिलियन की रेंज में है तो आप इंटीजर यूज कर सकते हैं, है ना, अप्रोक्सीमेटली माइनस दो बिलियन प्लस दो बिलियन, ठीक है। लॉन्ग आप उससे भी जब आप बड़े नंबर से डील कर रहे होंगे, होल नंबर से, तो आप लॉन्ग यूज करेंगे, ठीक है। फ्लोट आता है बत्तीस बिट के डेसिमल नंबर्स के लिए, डबल आता है बत्तीस बिट से बड़े डेसिमल नंबर्स के लिए। बुलियन रिप्रेजेंट करता है ट्रू या फॉल्स को। अच्छा, अब आते हैं object data type. Complex data type for representing structured objects with nested fields. अगर किसी की Nested Fields हैं, किसी फील्ड में Nested Fields हैं, तो हम बोलेंगे उस पेरेंट फील्ड का टाइप क्या है, ऑब्जेक्ट, ठीक है। और उसको Mapping में इस तरह से हम डिफाइन करते हैं, टाइप ऑब्जेक्ट लिखेंगे, ठीक है, एंड then उसकी नेस्टेड जो फील्ड्स होंगी उनको प्रॉपर्टीज में देंगे, ठीक है। जैसे रूट वाले की हम देते थे जब हम Mapping के अंदर प्रॉपर्टीज लिखते थे, ठीक है ना, वही सेम फोटो अभी यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। फिर एक और Data Types है नेस्टेड। अब ये क्या करता है, लिखा हुआ है a data type for handling arrays of complex objects where each object is treated as independent document। यानी कि अरे ऑफ ऑब्जेक्ट्स अगर आ जाती हैं किसी फील्ड के अंदर, यानी कि किसी फील्ड की वैल्यू क्या है, अरे ऑफ ऑब्जेक्ट्स है, तो जो फील्ड होगी वो नेस्टेड टाइप की होगी। तो वो ये हम लिखेंगे यहाँ पे टाइप नेस्टेड, ठीक है, और जो ऑब्जेक्ट है जिनकी एरे है उनकी यहाँ पर परिभाषा दे देंगे, ठीक है ना। नेम क्या है, टेक्स्ट टाइप का, एज क्या है, इंटीजर टाइप का, ठीक है। एग्जाम्पल बताएंगे ऑब्वियसली, घबराइए मत। जाते हैं किबाना पे, स्टूडेंट्स एक इंडेक्स था, इसको डिलीट कर देते हैं। अच्छा, अब मैं चाहता हूं एक Mapping डिफाइन करेंगे, ठीक है ना, और जो भी हमने देखे हैं अभी Data Types उनका यूज करेंगे, ठीक है। तो पुट स्टूडेंट्स, ठीक है, और Mapping लिखते हैं, Mapping प्रॉपर्टीज। किबाना खुद बता रहा है सब कुछ, ठीक है, घबराइए मत। अब देखिए नाम में क्या होता है, एक काम करते हैं, नाम का टाइप जो है ना, टाइप उसको बोल देते हैं ऑब्जेक्ट, ठीक है, और उसकी प्रॉपर्टीज दे देते हैं first name and last name, first name and देंगे क्या हम, लास्ट नेम देंगे, ठीक है। अब देखिएगा सेम कहानी है, फर्स्ट नेम का टाइप लिखेंगे हम टेक्स्ट, ठीक है, एंड लास्ट नेम का भी क्या लिखेंगे, टाइप लिखेंगे, ठीक है। ये हमारी कहानी हो गई है नेम की, ठीक है, यहां तक नेम की कहानी हो गई है हमारी, ठीक है। अब बनाते हैं हॉबीज, या फिर कम करते हैं एक्सपीरियंस लिखते हैं, एक्सपीरियंस किन किन कंपनी में इसने काम किया है बंदे ने, ठीक है, उसकी Mapping बनाने जा रहे हैं। एक्सपीरियंस टाइप जो है बंदे का, एक्सपीरियंस फील्ड का टाइप क्या होगा बताइए, टाइप होगा नेस्टेड, ठीक है, हमने पढ़ा था। हमें बेसिकली करना है एरे ऑफ एक्सपीरियंसेस करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे दिखाया था ना आपको, एक्टर्स क्या है, एक एरे है ऑब्जेक्ट्स की, ऐसे, ठीक है, टाइप नेस्टेड, ठीक है, और फिर लिखेंगे प्रॉपर्टीज। प्रॉपर्टीज किसकी देते हैं, एक ऑब्जेक्ट की, है ना, यानी कि इस ऑब्जेक्ट में क्या-क्या चीजें हैं वो हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। तो एक तो क्या होगा, कंपनी नेम, उसका टाइप क्या होगा, टेक्स्ट, ठीक है, एंड दूसरी फील्ड क्या होगी, ड्यूरेशन, कितने दिन के लिए काम किया, लिख लेते हैं यहाँ पे ड्यूरेशन इन मंथ्स, तो इसका टाइप मान लेते हैं इंटीजर, ठीक है। तो ये एक्सपीरियंस की कहानी होगी हमारी। फिर लिखते हैं यहाँ पर डीओबी, इसका टाइप क्या है, इसका टाइप दे देते हैं डेट, ठीक है। Then लिखते हैं करंट सैलरी कितनी है भाई की, एंड इसका टाइप दे देते हैं लॉन्ग, ठीक है।
ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। एक और फील्ड दे देते हैं ईमेल, ईमेल तो होनी चाहिए, और इसका टाइप लिखते हैं कीवर्ड। एक और फील्ड ऑन नोटिस पीरियड, क्या वो नोटिस पीरियड पर है, तो इसका टाइप लिख लेते हैं बुलियन। ठीक है, तो ये सब कहानी हमने लिख ली है, Mapping डिफाइन कर दी है। देखते हैं चलाकर सही भी करी है या फिर गलती कर दी है कुछ, चलाते हैं। ठीक है भाई, एक्नॉलेज हो गया है, हमारा स्टूडेंट जो है इंडेक्स क्रिएट हो गया है विद दिस Mapping. ठीक है, तो एक बार देख लेते हैं गेट स्टूडेंट Mapping. ठीक है भाई, तो आ गया सब, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक काम करते हैं, एक स्टूडेंट हम डाल के देख लेते हैं इसमें, ठीक है ना। तो डालेंगे पुट स्टूडेंट्स डॉक, एक आईडी हमने दे दी है इसकी, ठीक है। स्टार्ट करते हैं नाम से, नेम लिखते हैं सबसे पहले। अच्छा, नेम में क्या आएगा, फर्स्ट नेम आएगा, first name Akshit and last name Sharma मान लेते हैं, शर्मा, ठीक है। फिर लिखते हैं on notice period, on notice period, हाँ भाई नोटिस पीरियड पर। फिर करंट सैलरी क्या है भाई की, दस लाख सैलरी है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, करंट सैलरी हो गई। डेट ऑफ बर्थ लिखते हैं डी ओ बी उन्नीस सौ पचानवे जीरो एक जीरो एक लिख दिया मैंने, ठीक है ना, बस ठीक है। एक्सपीरियंस अभी लिखेंगे, ईमेल हो गया है, डी ओ बी हो गया, करंट सैलरी हो गया है, नेम हो गया है एंड ऑन नोटिस पीरियड भी हो गया है, बचा है एक्सपीरियंस, ठीक है, ठीक है, एक्सपीरियंस भी हमने लिख दिया, ठीक है, कंपनी नेम एंड ड्यूरेशन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, चलाया, क्रिएट होगा, कोई नई बात नहीं है, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने देखा different different data types in Elasticsearch. इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको इस कार्ड पर मिल जाएगी।